सबसे पहले आप सभी मित्रों को नवर्ष की हार्दिक सुपकाम नाए प्रियसाथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले वर्ष से कोरोना महमारी की कारव देश बर के सभी सैक्षिन संस्थान बंद थे जिसका बहुत ही व्यापत प्रिभाव आपकी पढ़ाई पर पढ़ा लेकिन जब आप सब कुछ सामानी हो रहा है सभी सैक्षिन संस्थान खोले जा रहे है तो अपना संस्थान भी ओपिल किया जा रहा है जैसा कि आप सभी को पता है अपनी कुछी संस्थान में सबसे पहले दो नया टार्गेट बेच इस्टार्ट किया जा रहा है जिसमें पहला बेच आपको दिनाग 8 जनवरी को स्टार्ट हो रहा है उसका समय है मौर्णी में 8-9 और दूसरा बेच आपको सामने प्राणफ हो रहे है जिसका डेट है 20 जनवरी बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको सबेरी में समय नहीं मिल पाता है तो वो सामवाले प्लास को जॉइन करेंगे और जिनको इवनिंग में समय नहीं मिल पाता है वो मौर्णी वाले बेच के जॉइन करेंगे एक जियान रखना या टार्गेट पीछे यानि जो छात्र पिछले बार एक्जाम में रिजल्ट नहीं ला पाए या किसी कारणास आप असफल हो गये हैं या आपको इस बार सबसे पहले बीच में जॉइन करके बहुती बहुतर रिजल्ट का प्रदर्सन करना है तो आप सभी छात्रों से ये अनुरोध हैं आप इस बीच को ही जॉइंसे क्योंकि ये टार्ड़े बीच है इसका सील्बस आपको सबसे में समाप्त होगा इसमें आपको प्रैक्टिस करने का जाना स Louise जाता मौगा मिल पाएगा पहले जब सील्बस समाप्त होगा आप कोسेश्चन बेंक बना पाएंगे तो आपका रिजल्ट बहुती बहतरी नाएगा यारी आप बहुत अच्छे रेंग से पास होंगे और जब आपका रेंग अच्छा बन जाएगा तो आप मजचा है कॉलेज में और मजचा है प्रांच लेकर के आप अपना एडमिसर करवा पाएंगे और एक जब ध्यान रखेंगे बैच का दिनांग तो हमने बता ही दिया फिर्शे ध्यान रखेंगे पहला पीच आठ जनवरी दोज़ान एकीस से मॉर्णिंग में आठ से नो और दूसरा पीच इवनिंग लिश्टा टूरेल जिसका तारीक है बीस जनवरी विशेश जानकारी के लिए आप सभी ऑफिस में आगर के हमसी मिल सकते हैं तो मिलते हैं नए जोस नए उत्साह और फिर से उसी उम्मंगे के साथ आफ लाइन क्लास में मॉर्णिंग के आठ बशे सभी छात्रों को पुनल नवर्ष की हार्दिक हार्दिक सुब कामना है जहेद